टॉलरेंस की बात आई तो फिर ऑपोजिशन तो कहेगी कि आपकी पार्टी में टॉलरेंस नाम की कोई चीज़ है ही नहीं, क्योंकि bjp के बारे में यही कहा जाता है और ये आपको सुनना पड़ेगा क्योंकि 2024 तक कॉन्स्टेंटली ये कहा जाएगा कि आपकी पार्टी जो है ज़रा भी टॉलरेंस नहीं है और अगर 2024 जीत गई तो ना तो संविधान रहेगा, ना जुडिशरी रहेगी, ना इलेक्शन कमीशन रहेगा, ना मीडिया रहेगी, क्योंकि हर चीज़ पर bjp हावी हो जाएगा। ये आपको 2024 तक रोज सुनना पड़ेगा ये एलिगेशन।
2019 में भी सुना था हमने ये, लेकिन जुडिशरी भी अपनी जगह है, मीडिया भी अपनी जगह है, डेमोक्रेसी भी अपनी जगह है। देखिए, एक बात तो ये आप समझ लीजिए कि डेमोक्रेसी हमारे देश में इतनी डीप रूटेड है कि उसको कोई हिला नहीं सकता। ये जो रिथोरिक ये लोग तैयार करते हैं इसका कोई मतलब नहीं है। एक ज़माना था हम भी कहते थे कि लोकतंत्र खतरे में, अरे भाई लोकतंत्र को समाप्त करने की कोशिश इंदिरा जी ने करके देखी। दो साल इस देश में कॉन्स्टिट्यूशन ने दिए हुए rights, fundamental rights were frozen और सारे अपोजिशन के लीडर्स को जेल में डाल दिया था। My father was in jail for two years, वो जनसंघ का काम करते थे, छोटे से बड़े सारे लीडर्स को जेल में डाल दिया था और उसके बावजूद इस देश का लोकतंत्र समाप्त नहीं हुआ। लोगों ने इंदिरा जी को बाजू किया और लोकतंत्र को बहाल किया। इसलिए ये सारी चीज़ें, और मुझे बताइए अगर इस देश में लोकतंत्र नहीं होता तो ये सारे के सारे लोग साथ में मिलकर मोदी जी को रोज गाली देते हैं, क्या-क्या नहीं कहते हैं मोदी जी के लिए, कोई नीच कह देता है, कोई और भद्दी गाली दे देता है। तो लोकतंत्र है इसलिए तो आप गाली दे पा रहे हो ना, इस देश में फ्रीडम है इसलिए दे पा रहे हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे इस बात का दुख है क्योंकि I am a lawyer, एक बहुत कंसिस्टेंट एफर्ट जुडिशियरी को अंडरमाइन करने का ये अपोजिशन ने पिछले पाँच सात सालों में शुरू किया है और कुछ लोगों को हाथ में पकड़कर जुडिशियरी पर आरोप लगा देना ताकि वो लोग आखिर they are also humans, जजेस जो है ये भी ह्यूमंस है, ताकि वो एक प्रेशर में रहे, ताकि उनको ये लगे कि नहीं नहीं we have to play a balancing act. अगर ऐसा देखिए इस देश में एक पॉलिटिशियन होने के बावजूद मैं कहता हूं that is a one institution की जिसके ऊपर आज भी लोगों का विश्वास है, उस विश्वास को खत्म करने का काम चल रहा है और एक बहुत सोची समझी रणनीति के तहत चल रहा है, प्रिजुडिस करने का काम चल रहा है, बहुत गलत है।
मुझे तो लगता है कि जब ये लोग कहते हैं कि जुडिशरी को समाप्त कर देंगे, इन लोगों का भारत के संविधान पर विश्वास नहीं है। और मैं ये कहता हूँ और मैं धन्यवाद देता हूँ भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर जी को, इस देश को ऐसा संविधान उन्होंने दिया है कि इस देश का लोकतंत्र जब तक सूरज चांद है तब तक इस देश का लोकतंत्र मर नहीं सकता।